अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, बच्चा हो या बड़ा, चॉकलेट खाना किसे पसंद नहीं। और अगर घर में ही बहुत कम पैसों में, बहुत कम टाइम में अच्छी सी chocolate sauce रेडी हो जाए तो क्या ही बात है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज बच्चों का फेवरेट chocolate sauce. यहाँ पे मैंने हाफ़ कप कोको पाउडर लिया है, कोई सा भी किसी भी कंपनी का आप यूज़ कर सकते हैं। साथ में 75 ग्राम मैंने चीनी ली है, ये दानेदार चीनी है, यानी अगर आधा कप आप कोको पाउडर यूज़ करेंगे तो उसका आधा जो है वो चीनी यूज़ करेंगे। और एक चुटकी नमक मैंने ऐड कर दिया है इसमें। अब थोड़ा थोड़ा करके इसमें ये दूध ऐड करते जाएंगे। दूध भी मैंने हाफ़ कप लिया है। इंग्रेडिएंट्स मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगी, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। और इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अगर आप शुगर पाउडर यूज़ कर लें तो फिर आपको ज़्यादा हिलाना नहीं पड़ेगा, जल्दी से ये पेस्ट तैयार हो जाएगा। लेकिन चूँकि मैंने साबुत शुगर डाली है तो इसलिए ज़रा ज़्यादा स्टर करूँगी ताकि यहीं पे शुगर अच्छे से मिक्स हो जाए। अभी हम इसे स्टोव पे नहीं लेकर गए हैं। ये दूध थोड़ा थोड़ा ऐड करते जाएंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स करते जाएंगे। लम्स नहीं रहने चाहिए इसके अंदर। इस तरह से हिलाते जाएं। इसको आप chocolate sauce, chocolate syrup, ganache भी बोल सकते हैं और इसे मुख्तलिफ़ कामों के लिए यूज़ कर सकते हैं। केक की डेकोरेशन कर सकते हैं, ब्रेड पे स्प्रेड करके बच्चों को लंच में दे सकते हैं, ब्रेकफास्ट में भी बच्चे इसको बहुत पसंद करते हैं। और इसके अंदर अगर एंड पे रेडी होने के बाद आप ड्राई फ्रूट और नट्स वगैरह डाल लें तो ये और भी टेस्टी बन जाता है। लेकिन यहाँ पे हम सिंपल ही इसको रेडी कर रहे हैं। ये देखिए, मैंने इसको अच्छी तरह से हिलाया है तो ये इस फॉर्म में आ गया है, ये आप देख सकते हैं। अब मैं इसमें वन टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर ऐड कर रही हूँ। वन टेबलस्पून भर के ऐड करना है, ये इसको गाढ़ा करने में मदद करेगा। चीनी आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, अगर ज़्यादा मीठा पसंद हो। बाज़ लोगों को थोड़ा सा कड़वा ही चॉकलेट का टेस्ट अच्छा लगता है और बाज़ लोग बहुत मीठा पसंद करते हैं। आप अपनी पसंद से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। डार्क चॉकलेट भी बाज़ लोगों को पसंद होती है तो कम चीनी डाल के थोड़ी देर ज़्यादा पका के आप इसको डार्क फॉर्म में भी ला सकते हैं। ये देखिए, कॉर्नफ्लोर मिक्स करने के बाद इसकी कंसिस्टेंसी आप चेक कर सकते हैं। ये यहीं पे अच्छी से मिक्स हो गई है तो इसको बहुत ज़्यादा पकाना नहीं पड़ेगा। जस्ट दो से तीन मिनट आपको स्टोव पे इसको कुक करने से ये रेडी हो जाएगी। ये फ्लेम आप देख सकते हैं, मीडियम, ये मीडियम से लो है, यानी हल्का सा ही स्टोव आपने रखना है। अगर तेज़ रखेंगे तो ये फ़ौरन ही गाढ़ी हो जाएगी। जैसे जैसे इसको हीट लगती जाएगी ये नीचे से गाढ़ी होनी शुरू हो जाएगी। लेकिन आपने यहाँ पे मुसलसल चम्मच स्टर करते रहना है या व्हिस्कर जो भी चीज़ आप यूज़ कर रहे हो, अगर आप छोड़ देंगे तो लम्स बन जाएंगे। ये देखें, अगर लम्स बन भी जाएं तो थोड़ा सा दूध और ऐड करके अच्छी तरह से हिला लें तो वो फिर भी सेट हो जाता है।
ये जस्ट एक से दो मिनट में रेडी हो गई है। इसको मैंने स्टोव से उतार लिया है। यहाँ पे मैं हाफ़ टेबल स्पून इसमें वनीला एसेंस डाल रही हूँ और हाफ़ टेबल स्पून ही कोकोनट ऑयल। वनीला एसेंस से बहुत अच्छी खुशबू आएगी इसमें, बिल्कुल बाज़ार वाला फ्लेवर आएगा और ये कोकोनट ऑयल से इसमें शाइन आ जाएगी। जी, ये दोनों इंग्रेडिएंट हमने चूल्हा बंद करने के बाद ऐड किए हैं इसमें और अच्छे से मिक्स कर देंगे। लीजिए, दो से तीन मिनट इसको कुक किया है और ये हमारा अच्छा सा सॉस रेडी हो गया है। ये इस तरह से स्प्रेड करें, बिल्कुल बाज़ार वाला फ्लेवर आएगा। और अपने बच्चों को दें, जिन जो जो आपके घर में चॉकलेट लवर हो उसको आप दे सकते हैं। सबको बहुत पसंद आएगी, मुझे ख़ुद भी बहुत पसंद है और बच्चों के लिए ये बनानी ही पड़ती है, तो आज मैं इसलिए आपके साथ भी ये रेसिपी शेयर कर दी। अगर आप इसको न्यूटेला फॉर्म में या बाज़ार से ख़रीदेंगे तो ये काफ़ी कॉस्टली पड़ जाती है, लेकिन घर में ये इंतहाई लो प्राइस में तैयार हो गई है। ये देखिए, इंशाल्लाह अगर आप ट्राई करेंगे तो बहुत अच्छी बनेगी। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे साथ रिज़ल्ट शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।